हेलो गाइस एंड भैंसेस, मैं Suraj Kumar और मैं लेकर आ गया अपना नौकर जैसा थोबड़ा malik फिल्म review करने के लिए। एंड uh, malik एक malyalam फिल्म है starring Fahadh Faasil. अब देखो ये fahadh faasil की चौथी ओटीटी फिल्म है बैक टू बैक, जिसमें से दो फिल्म का तो मैंने review कर ही दिया था, सी you soon and Joji, and Irul का review मैं नहीं कर पाया था, बट मैंने वो फिल्म देखी है। एंड आज मैं लेकर आया हूं malik फिल्म का review. लेकिन मैं सबसे पहले आप लोगों को बता दूंगा कि जैसे ही आप इस फिल्म को देखने बैठोगे ना, पहले आपको मार्वलस फैंटास्टिक शॉट देखने मिलेगा, वो है 12 मिनट का वन सिंगल टेक शॉट। बाप रे बाप, वो इतना क्लास शॉट था कि आप बोलोगे कि ये क्या कर रहा है एंड कैमरा कैसा जा रहा है, एक ही कैमरा को लेके 12 मिनट तक घुमा रहे हैं ये लोग सारे कैरेक्टर्स के बीच में, वो भी ऐसे। ओ हो हो, अरे आप सोचो ना यार, आप फर्स्ट फ्लोर पे कैमरा रखे हो लेकिन उसी कैमरा को सडनली आप ग्राउंड फ्लोर पे लेकर आ रहे हो, दो जन का कन्वर्सेशन दिखाने। ओ हो हो, it was outstanding man, outstanding. देखो अब अगर मैं एक शब्द में इस फिल्म का review करूं तो मैं इतना ही कहूंगा कि Malik film is a very good film जो आपको तीन चीज का कंप्लीटली एक्सपीरियंस कराती है, वो है स्टोरी, सिनेमेटोग्राफी एंड परफॉर्मेंस। ये तीन आपको एकदम दमदार देखने मिल जाएंगे। हालांकि ये पौने तीन घंटे की पिक्चर है, लेकिन घंटा कहीं भी बोर होता ही नहीं है, लेकिन फिर भी आपको अंदर से ऐसा फील हो ही जाता है कि फिल्म थोड़ी छोटी रहती तो और ज्यादा मजा आ गया होता था। अब देखो फिल्म की कहानी ऐसी है कि fahadh faasil Suleman का कैरेक्टर प्ले करते हैं जो बचपन में ही मौत को छू के से वापस आ जाते हैं एंड उसके बाद वो स्मगलिंग एंड इलीगल काम करते हैं, लेकिन फिर वो अपने कम्युनिटी को संभालते हैं, ध्यान रखते हैं, उनके लिए बहुत कुछ करते हैं, स्कूल will बनवाते हैं। लेकिन उसके बाद होता है मुस्लिम्स एंड क्रिश्चियंस के बीच में लड़ाई एंड इस लड़ाई को पूरी तरह से बढ़ाते हैं पॉलिटिशियंस एंड पुलिस, एंड फिर बहुत दंगे होते हैं जिसके वजह से कई लोगों की जान भी चली जाती है। एंड इसी सारे चीजों के बीच में ये स्टोरी घूमती रहती है जो कि एकदम इंटरेस्टिंग लगती है एंड कहीं पर भी आप बोर होते नहीं हो। पहली बात तो मैं यही कहूंगा कि जो परफॉर्मेंस है fahadh faasil as usual rocking, लेकिन दूसरी जो बेस्ट परफॉर्मेंस है वो है निमिषा, जो fahadh faasil की वाइफ बनी इस फिल्म में। What an outstanding performance, उनका काम सच में बहुत ही प्यारा है। एंड fahadh faasil जहां यंग रहते वहां पर उनकी वॉइस सुनना और जहां पर वो बूढ़े हो जाते वहां पर उनकी वॉइस सुनना, भाई वो वॉइस की फर्क से आप जान जाओगे कि कितनी जानदार एक्टर है fahadh faasil यार। अब देखो इसके डायरेक्शन एंड स्क्रीन प्ले की बात करूं ना, एकदम क्लासी है, मजबूत है एकदम। अब देखो अगर मैं कुछ कुछ शॉट्स की बात करूं ना तो उसको इतना फाड़ शूट किया है ना, आप उसको एक और बार जाके देखोगे कि क्या कैप्चर किया है ये लोग ने। वो छोटे छोटे फैंटास्टिक शॉट्स इतने मजबूत थे ना कि उसके वजह से पिक्चर और मजबूत हो गई। प्लस बैकग्राउंड स्कोर भी, वो भी एकदम मजेदार था एंड एकदम टाइमिंग पे था, जो कि मतलब मजा ही दे दे रहा था, लेकिन इतना भी नहीं, बट अच्छा खासा मनोरंजन दे ही दे रहा था। पर देखो जब आप ये फिल्म देखने बैठोगे ना तो आपके दिमाग में ये चलेगा कि यार ये फिल्म का बजट कितना ज्यादा होगा, कितना ज्यादा होगा। घंटा ऐसा कुछ नहीं, 25-30 करोड़ के हल्के पैसे में इतनी वजनदार फिल्म बना देना, आप देख के हैरान हो जाओगे। एंड मैं ये सोचता हूँ यार malyalam सिनेमा जितने भी ऐसे ऐसे बजट्स के फिल्म बनाते वो इतनी आग रहती है, इतनी तूफानी रहती है कि हर कोई उसका रीमेक मार ही लेता है। लेकिन मैं ये सोचता हूँ कि अगर कोई इनको ला के ज्यादा बजट दे दे तो सच में ये लोग ऐसी फिल्म बनाए ये सामने वाले गाने फट जाए देख के।
ऐसे ही आपको लग जाएगा यार पूरी तरह से। Overall Malik is a must watch film जो कि अवेलेबल है amazon prime पे, जहां पर आपको भरपेट मजा आ जाएगा। मैं इस फिल्म को दूंगा 3.5 आउट ऑफ 5 स्टार। एंड आप लोग देख लिए तो बताओ कैसा लगा ये फिल्म, एंड आप लोग देख लोगे और आप लोग ही बताओगे तो फिर मेरे रिव्यू का क्या फायदा, मजाक करो। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then good bye, take care, God bless all and subscribe करके जाओ। बाय।